चाहते हैं इसी तरीके की वीडियो आपको डेली मिलती रहे और रीजिनिंग मैथ की भी वीडियो आपको मिलती रहे तो नीचे रेड कल के बटन को दबा करके बैल आइकन को ओन कर लीजेगा आपके पास डेली नोटिफिकेशन पहुचने स्टार्ट हो जाएंगे तो चलिए स स्कूर कमेंट बोक्स में जरूर लिखेगा और वीडियो को जितना हो सके लाइक शेयर करेगा ताकि जादा से जादा बच्चों तक पहुच सके तो चलिए स्टार्ट करते हैं आप पहला कोशन है और हर एक कोशन के लिए आपको पांच से छे सेकिंड मिलेंगे तो आंसर ज ए हो जाएगा कोशन नमबर टू बारत्य राष्ट्य धवज के चक्र में कितनी तिल्या हैं तो सभी को पता होना चाहिए और पता भी होगा राइट आंसर ओप्शन भी हो जाएगा बिलकुल सही कोशन नमबर त्री बारत्य सविदान सभा ने राष्ट्य धवज के आया बहुत अच्छा कोशन है बिलकुल सही अगर आप ओप्शन ए लगा रहे हैं तो वेरी गुड बहुत अच्छे कोशन नमबर फोर दवज गीत की रचना किसने की थी यह भी काफी अच्छा कोशन है और बिलकुल सही अगर आप ओप्शन यहाँ पे सी लगा रहे हैं तो वेरी गुड बहुत नमबर फाइव भारत के राष्ट्य गान के रचना कार हैं तो बिलकुल बच्चों को पता होना चाहिए सबको पता होना चाहिए यहाँ पे पांच बेकार राइट आंसर ओप्शन भी हो जाएगा देखिए यह बहुत ही बेसिक चीजे होती हैं यह आपको पता होनी चाहिए और जितने भी आपके फ्रेंड है जितने भी आपके फैमि मेंबर को अपने हर एक फ्रेंड को कोश्चन नमबर शिक्स वंदे मात्रम को राष्ट्य गीत के रूप में किस तिथी को सविकार किया गया बिल्कुल सही अगर आप ओप्शन यहाँ पे डी लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही है डी इस राइट आंसर कोश्चन नमबर सेवन वंदे मात्रम बंकिम चंदर चटर जी के किस उपन्यास से लिया गया है यह भी काफी अच्छा कोश्चन है और सेवन का राइट आंसर आपका ओप्शन भी हो जाएगा तो आशा करता हूँ कि आप समझने होंगे ठीक है चलिए नेक्स कोश्चन पे चलते हैं कोश्चन नमबर एट भारत का राष्टिय पंचांग की सवंध पर आधारित है बिल्कुल सही अगर आप यहाँ पे ओप्शन ए लगा रहे तो वेरी गुड कोश्चन नमबर नाइन भारत का राष्टिय खेल कौन सा है तो यह बिल्कुल बच्चो वाला कोश्चन है मुझे भी पता है बट पता होने चीए जिनको नहीं पता है ओप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा कोश्चन नमबर टेन भारत का राष्टिय पसू है अभी आपका कौंस्टेबल में आर्पिअफ कौंस्टेबल में कोश्चन पूछा गया था यह तो बिल्कुल सही अगर आप ओप्शन यहाँ पे डी लगा रहे हैं लगा रहे हैं तो वेरी गुड देखिए अगर टेस्ट पसंद आएगा तो बिल्कुल लाइक करिएगा ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलते रहे हैं आपके लिए लगातार इस तरीके की वीडियो लाने के लिए प्रत्वी दिवस है प्रत्वी दिवस कम मना जाता है बहुत अच्छे अगर आप यहाँ पर ओप्शन बी लगा रहे हैं तो वेरी गुड बारवे का राइट आंसर बी हो जाएगा कोश्चन नम्बर थर्टीन विग्यान दिवस कम मना जाता है यह कोश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है पता होना चीए आपको ठीक है तो यह ओप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कोश्चन नम्बर फोर्टीन अंतराष्टी यह महिला दिवस कम मना जाता है तो यह कोश्चन भी काफी अच्छा है इसको भी बताईएगा बिल्कुल सही अगर फोर्टीन का राइट आंसर आप ओप्शन बी लगाने तो वेरी गुड राइट आंसर बी हो जाएगा कोश्चन नम्बर फिफ्टीन ग्यारत जुलाई को किस दिवस के रूप में मना जाता है तो यह कोश्चन भी अभी आपका पूछा गया था और इसका राइट आंसर ओप्शन ए हो जाएगा अगर आप ए लगाने तो बिल्कुल सही है कोश्चन नम्बर सिक्स्टीन चोदा सितंबर को कौन से दिवस के रूप में मना जाता है तो यह भी आपको पता होना चाहिए यहाँ पे सिक्स्टीन का राइट आंसर ओप्शन सी हो जाएगा ठीक है चलिए कोश्चन नम्बर सिवन्टीन राजीव गांधी के जनम दिवस बीस अगस्ट को किस रूप में मना जाता है बहुत अच्छे यहाँ पे सिवन्टीन का राइट आंसर ओप्शन अगर आप बी लगा रहे हैं तो वेरी गूड ठीक है चलिए कोश्चन नम्बर एटीन पर आजाते हैं एटीन में बोल रहा है पांच सितंबर को मना जाने वाला सिक्षक दिवस किसके जनम दिवस के अवसर पर मना जाता है तो बिलकुल सही यहाँ पे अगर आप ओप्शन डी लगाने तो वेरी गूड राइट आंसर ओप्शन डी हो जाएगा बहुत अच्छे कोश्चन नम्बर नाइनटीन विश्व मानव अधिकार दिवस कम मना जाता है तो बिलकुल सही है अगर आप ओप्शन यहाँ पे डी लगा रहे हैं तो वेरी गूड कोश्चन नम्बर ट्वेंटीन विश्व हिमोफीलिया दिवस कम मना जाता है बीसवे का बताईएगा तो बीसवे का राइट आंसर आपका ओप्शन ए हो जाएगा अगर आप ओप्शन लगा रहे हैं तो बिलकुल सही है कोश्चन नम्बर ट्वेंटीवन देखे आंसर कमेंट बोक्स में बताते रही है जो भी आपका चाहिए चाहिए गलत है ट्वेंटीवन वायू सेना दिवास पहुत अच्छा कोश्चन है और राइट आंसर कर रहेगा जल्दी से बताईए बिलकुल सही अगर आप ओप्शन यहां पर सी लगा रहे हैं तो वेरी गुड राइट आंसर ओप्शन सी हो जाएगा कोश्चन नम्बर ट्वेंटीवन विस मधु में दिवास किस तिथी को मना जाता है तो बहुत अच्छे हैं अगर आप ओप्शन यहां पर लगा रहे हैं तो वेरी गुड राइट आंसर आपका यह हो जाएगा कोश्चन नम्बर ट्वेंटीथी एन इकबल म्यूजिक के लेखक हैं बिल्कुल सही अगर आप यहां पर ओप्शन बी लगा रहे हैं तो वेरी गुड राइट आंसर आपका बी हो जाएगा उर्वसी के रचनाकार कौन है यह कोश्चन अभी आपका पूचे गया था एसाई में कोश्चन नम्बर ट्वेंटीफोर देखे आदे से ज्यादा टेस्ट आपका हो चुका है तो प्लीज एक बार वीडियो को लाइक और सेर कर दीजिए और टेस्ट को पूरा एंड तक लगाएगा ट्वेंटीफोर को राइट आंसर आपका ओप्शन सी यहाँ पर हो जाएगा ठीक है यहाँ पर कोश्चन नम्बर ट्वेंटीफाइव है विश्व परसीद महा काविय काम यानी के रचियता है तो बिल्कुल सही है ट्वेंटीफाइव का राइट आंसर आपका ओप्शन ए हो जाएगा ठीक है चलिए कोश्चन नम्बर ट्वेंटीफिक्स डिस्कवरी ओफ इंडिया किसने लिखा है तो ट्वेंटीफिक्स का याँ पर राइट आंसर बिल्कुल सही है अगर आप ओप्शन ए लगा रहे है वेरी गूड कोश्चन नम्बर ट्वेंटीफिक्स परसिद तिल्समी उपन्यास चंद्रकांता के लेखक है तो ट्वेंटीफिक्स का बिल्कुल सही है अगर आप ओप्शन यहाँ पर डी लगा रहे हैं तो वेरी गूड कोश्चन नम्बर ट्वेंटीएट निमल निखित में से कालिदास की रचना कौन सी है तो बिल्कुल सही है अगर आप ओप्शन यहाँ पर ट्वेंटीएट का डी लगा रहे हैं तो यह सभी हैं कालिदास की रचना हैं कोश्चन नम्बर ट्वेंटीनाइन तो ट्वेंटीनाइन है आपका हितोप देश की रचना किसने की ट्वेंटीनाइन का राइट आंसर बिल्कुल सही अगर आप यहाँ पर ओप्शन बी लगा रहे हैं तो वेरी गूट कोश्चन नम्बर ट्वेंटी निमलिखित में से विलियम सेक्सपियर की रचना कौन सी है तो यहाँ पर 30 का यहाँ पर राइट आंसर आपका बिल्कुल सही है अगर आप ओप्शन यहाँ पर डी लगा रहे हैं तो यह सभी राइट आंसर आपका हो जाएगा 31 अगर आप यह वीडियो को एक से दो बार देख लेंगे तो रट जाएंगे इस सारे कोश्चन तो आप इस वीडियो को कभी भी टाइम लगेगा दुवारा फिर रिपीट करके देखेगा तो बहुत सारे कोश्चन आपको बिल्कुल याद मिलेंगे और बहुत सारे बिल्कुल याद हो जाएंगे और सेयर करना बिल्कुल मत भूलेगा टेस्ट एंड में ही आने वाला है अगर पसंद आ रहोगा तो लाइक कर दीचेगा 31 का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा तो बहुत अच्छे अगर आपने ए उप्षन लगा था 32 का आंसर बतेगा 32 कोश्चन है दल्ला ओफ इन्हेरिटेंस किसकी किरती है बिल्कुल सही अगर आप यहाँ पे उप्षन सी लगा रहे हैं तो वेरी गुड कोश्चन नमबर 33 माई नेम इज ट्रेड इसनो दा ब्लेक बुक जैसी चर्चित पुष्टकों के लेखक है तो यह भी काफी अच्छा कोश्चन है 33 का राइट आंसर आपका ओप्षन ए हो जाएगा ठीक है कोश्चन नमबर 34 विंग ओफ फायर किसकी आत्मकत है बहुत अच्छा कोश्चन है वेरी वेरी इंपोर्टेंट बहुत सारे एक्जाम में पूछा जा चुका है 34 का राइट आंसर आपका हो जाएगा मैं आसे करता हूँ कि आप बिल्कुल सही आंसर देंगे ओप्शन डी जितने बच्चन लगाया बिल्कुल सही है कोश्चन नमबर 35 सेशोल की राजधानी कहां है कोश्चन नमबर 35 बिल्कुल सही अगर आप ओप्शन यहां पे बी लगा रहे हैं तो वेरी गुड कोश्चन नमबर 36 तुवालू की राजधानी कहां इस्तित है 36 का राइट आंसर क्या रहेगा बिल्कुल सही अगर आप यहां पर उप्शन ए लगा रहे हैं very good question number 37 निमल निखित में से कौन सा युगम सुमलित नहीं है तो यह आपको बताना है थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा तो यहां पर option D गलत हो जाएगा ठीक है तो यह आपका सही उत्तर बन जाएगा ठीक है भई चलिए question number 38 निमल निखित में से कौन सा युगम सुमलित नहीं है तो इन में भी देखिए एक बार अभी आप देखे capital currency से कोशन्स बन रहे हैं आर्पी पैसाई में भी यूपी पुलिस में भी पूछा गया था और ग्रुप डी में भी पूछा जा सकता है तो यह मतलब आपके बेसिक है चीजे जो रिपीट रहती है हर एक एक्जाम में ठीक है तो यहां पर 38 का राइट आंसर हो जाएगा सी कोशन नमबर 39 स्वीचर लेंड की राजधानी कहां है तो बिलकुल सही अगर आप यहां पर ओप्शन भी लगा रहे हैं तो वेरी गूड कोशन नमबर 40 मोंगा दिसू किस देश की राजधानी है